नमस्कार, good afternoon everyone, welcome to the online platform of Law Prep Judiciary. देखिए, आज जो हमारी क्लास है ये सुपर डुपर स्पेशल होने वाली है। ये कल की पार्ट का सेकंड पार्ट है, ठीक है। आ, कल एक्चुअली हमने haryana GK का स्पेशल सेशन किया था एक, और उसके कंटिन्यूएशन में हम अब आगे पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी इस क्लास को बिना टाइम वेस्ट किए। देखिए, जैसा कि आप सब जानते हैं, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों judiciary के अंदर Law Prep Judiciary का जो फास्टेस्ट ग्रोइंग यूट्यूब चैनल भी बनने वाला है। ओके, हाँ, टेलीग्राम पर अवेलेबल है आज दिन तक की पीडीएफ सारी की सारी, और आज मैं इसकी कंबाइंड पीडीएफ भी आपको भेज दूंगा, ठीक है। और ये जैसा कि मैंने आपको मैप बताया था कल भी, और ये मैप हमने कल पढ़ लिया था। फिर मैंने आपको बताया था कि हरियाणा वॉज कार्व्ड, ये डेट याद रखना, आगे एमसीक्यू क्वेश्चन में है ये, तो ये, ये डेट याद होनी कर चाहिए, ठीक है। सिर्फ इस स्लाइड से पाँच से छः क्वेश्चन बनते हैं, और वो पाँच से छः क्वेश्चन मैं आज ही लेके आया हूं, तो आपको आगे दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। इसी के साथ में आ, मैंने आपको बताया था छः डिविजन्स के अंदर है और टोटल 22 डिस्ट्रिक्ट्स है हरियाणा के अंदर। साथ ही के अंदर गवर्नर और हमारे चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर जो है साथ बैठे हैं। हाँ राइट जी, सीआरपीसी का मैं कैसे आंसर दूंगा, है कि नहीं? मैं तो इंग्लिश, gk, जीएस और कॉन्स्टिट्यूशन तक सीमित हूँ। हाँ, सीआरपीसी थोड़ा हाई लेवल हो गया मेरे भी। हाँ, वो क्या कहते हैं उसको, मेरे जुरिस्डिक्शन से बाहर हो गया, राइट। नब्बे सीट्स विधानसभा में, दस लोकसभा में और पांच राज्यसभा में, और हाई कोर्ट पंजाब और हरियाणा का एक ही लगता है, चंडीगढ़ में है जो, राइट। हरियाणा लेजिस्लेटिव असेंबली की एक ही चीज याद रखने को कही थी मैंने, स्पीकर, जो कि ज्ञानचंद गुप्ता है 2019 से। State animal black buck, then black francolin is state bird, tree peepal है, लोटस स्टेट फ्लावर है। First governor Dharmveer, Shri Dharmveer, first chief minister है बी डी शर्मा, राइट। आज हम पढ़ेंगे डांस फॉर्म्स को लेकर, बहुत ही इंटरेस्टिंग से डांस फॉर्म्स हैं। सबसे पहला डांस फॉर्म है धमाल, और ये जो धमाल है ये अभी से नहीं है, हाँ, ये तो बहुत ही प्राचीन समय से है, महाभारत के समय से धमाल यहाँ पे स्थित है। देखिए यहाँ पे, whose origin goes back to the days of the Mahabharat. हाँ right. The Dhamal dance is specially popular in the areas around Gurgaon, uh, inhabited by Ahirs. Ahirs के द्वारा uh, ये हुआ होता है dance. In the beginning of dance the player gives the first long note, then dhol tasha nagara and pick up the beat and the dance begins. तो इस तरह से यहाँ पे ये डांस होता है। हाँ, Some of the dancers carry large daps in their hands. These are edged with frits of brightly colored fabric. Others carry sticks और स्टिक और मीडियम लेंथ के स्टिक से उसके बाद फिर ये लोग डांस करते हैं। ध्यान रखिएगा, haryana judiciary के अंदर इंग्लिश लेवल में ही है, हिंदी में नहीं है, इसलिए हिंदी में नहीं लाया। अगर हिंदी में होता तो मैं हिंदी में ज़रूर लाता आप लोगों के लिए। हाँ, एक और डांस फॉर्म है दाप। एक्चुअली इसमें क्वेश्चन कैसे आ सकता है, जैसे ऑप्शन नंबर चार ऑप्शन दे दिए, इनमें से पूछा कि इनमें से कौन सा हरियाणा का डांस फॉर्म है, तो ये लगा दिया। इनमें से कौन सा हरियाणा का डांस फॉर्म नहीं है, लगा दिया। ऐसे कर सकते हैं, ऐसे ही क्वेश्चन आने की संभावना है। डांस फॉर्म्स की बात करें तो Dap is another form of seasonal dance of farmers, depicts the joyful emotions on a good harvest, advent of spring. Spring season को ये डिनोट करते हैं दाप करके, डांस करके, है ना। It is a sort of community dance, एक साथ मिलके कम्युनिटी करती है। The dap, the one sided drum and the sound of the ornaments worn by women offer the music. Ornaments जो दिए जाते हैं उसका साउंड आता है साथ में, और ड्रम का साउंड आता है, इस तरह का म्यूजिक चलता है। नेक्स्ट पे चलते हैं, फाग डांस। देखिए, एक है फाग, एक है घूमर। ये फाग और घूमर हरियाणा में भी होता है, राजस्थान में भी होता है। राजस्थान के अंदर बहुत ही शानदार तरीके से इसे मनाया जाता है। आ, फागन का महीना यानी कि होली आने वाली है, तो फाग डांस उसको लूनर मंथ ऑफ फाल्गुन, ठीक है, फाल्गुन करके हिंदी में कहते हैं इसे, seeks to celebrate the colourful festival of Holi. The dancers come together to the sound of tasha, nagada and dhol. और भी बहुत सारे डांस फेस्टिवल होते हैं इसी के साथ में। एक गैर होता है, गैर भी बहुत एक फेमस डांस है राजस्थान और हरियाणा का। उसमें क्या करते हैं, एक पर्सन को बहुत सारी चीज़ें पिला देते हैं, ड्रिंक्स है ना, हाँ, और उसको फिर है ना पूरे शहर में दौड़ाते हैं, पता नहीं ऐसा ही कुछ है I guess. The man come running and singing the traditional songs of Phalgun. Phalgun का गाना, एक्चुअली ये जो फाल फाक डांस है ये मेल और फीमेल दोनों करते हैं, ठीक है, हाँ। Followed by women carrying korans, the knotted length of clothes, clothes का लेंथ होता है तो उसको वो लेके डांस करती है। They run about the man hitting with the koras while man defend themselves. तो वो उस कपड़े से मैन को मारने की कोशिश करेगी और वो बचता है as best as they can with shuntis. Shuntis का मतलब एक तरह से होता है, हाँ, आ, क्या कहते हैं, एक डंडी होती है, उससे वो बचाता है। हाँ, हमारे तो यहाँ पे एक रात को एक ऐसा ढिन कवर का मेला लगता है जिसमें सारे के सारे लड़के बीच में से निकलते हैं और साइड में लड़कियाँ खड़ी होती है और लड़कों को मारती है पकड़ पकड़ के जोर जोर से, राइट। बहुत सारे लोग जाते हैं वहाँ पे।
एक होता है डांस घूमर, वर्ल्ड फेमस है अब तो ये घूमर डांस। तो Ghoomar is marked by circular movements, ये सिर्फ फीमेल डांस है, हाँ कुछ लड़के भी कर लेते हैं बट वो फीमेल डांस ही है ये। Ghoomar is generally performed by the girls of the areas bordering Rajasthan, Rajasthan के आसपास के एरिया वाले। The dance dancers form a circle and move about clapping and singing while tempo of the dance is accelerated. धीरे धीरे वो जो टेम्पो है, हाँ, वो बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है। गुड़गांव का नाम चेंज करके गुरुग्राम हो गया है सर, क्या बात कर रहे हो? गुड़गांव का नाम गुरुग्राम हो गया कब? हाँ मुझे तो पता ही नहीं। हाँ अरे तो जो <laughs> मैं क्या बताऊं अब आपको, गुरुग्राम कहो या गुड़गांव कहो, हाँ बात तो एक ही है ना जी, ठीक है। ऑफिशियल्स के अंदर जो ऑफिशियल चीजें हैं उन सभी के अंदर गुरुग्राम हुआ है, ठीक है, हाँ बाकी गुड़गांव ही है, ठीक है। हमारा प्रा हाँ आगे बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। अगर घूमर है तो घूमर के जैसा जैसा झूमर भी है, ठीक है। झूमने का, झूमर का मतलब होता है झूमना, राइट। हाँ अरे मुझे तो पता ही है कि नाम चेंज हो गया है जी, हाँ लैंग्वेज हिस्ट्री के अंदर चेंज नहीं होता है, ठीक है। वो जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स अब जो नए आएंगे उसमें चेंज गुरुग्राम कहा जाएगा। Jhumar dance is named after an ornament called Jhumar. हाँ ऑर्नामेंट झूमर, एक्चुअली ये झुमका नहीं है, झूमर यहाँ पे पहनते हैं सर के टाइप। हाँ commune worn on forehead by young married women, young married women पहनती है, is exclusively dance by women. It is otherwise known as Jhumar dance को ही हरियाणवी गिद्दा भी कहा जाता है, यानी कि गिद्दा डांस पंजाब का तो है ही, हरियाणा का भी माना जाता है। Dressed in colourful costumes, the ladies dance in gay abandon, singing and clapping with the beats of dholak and thali while gracefully moving in a circle. Circular के अंदर घूम के, हाँ, और झूम करती है ये, झूमर डांस करते हैं ये, हाँ फेमस। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। लूर, एक और डांस परफॉर्मेंस सबसे भारी लूर। Loor is performed by girls during the month of Phalgun. Loor dance भी, हाँ राइट, हाँ तो यहाँ पे फाल्गुन के महीने में जो स्प्रिंग सीजन होता है उसके महीने पे लूर एक डांस फॉर्म है जो परफॉर्म होता है। And is so named because the Loor means girl in the Bangar region of Haryana. उस रीजन की uh, औरतें जो है डांस करती है, गर्ल्स डांस करती है। Perform during the Holi festival, this dance marks the spring season and the sowing of the rabi crops. इस डांस के दौरान जो राबी क्रॉप्स है उसे सो करते हैं, सो मतलब यहाँ पे बोते हैं, राइट।
The song is generally in the form of questions and answers. तो ये क्वेश्चन करते हैं और उसके बाद फिर उसका आंसर मिलता है, ठीक है, फिर ये वापस क्वेश्चन करते हैं, ऐसे आंसर होता रहता है। अगला है गूगा डांस। एक्चुअली गूगा एक बहुत बड़े सेंट थे, तो उनकी जो कब्र है उसके आसपास ये लोग डांस करते हैं जो इनको प्रीच करते थे। Guga dance is performed by Guga, a saint devotees. उनके जो डिवोटीज है वो करते हैं। They dance and sing around his grave, grave के आसपास, to show their devotion. The Guga is exclusively a male dance performed in possession taken out in memory of Saint Guga. Right, ये इंपॉर्टेंट है। आइए आगे बढ़ते हैं। हरियाणा के म्यूजिक की अगर हम बात करें एग्जाम पर्पस के लिए नॉट इंपॉर्टेंट, ठीक है, बट पढ़ा पढ़ाना पड़ेगा। हाँ, Haryana is a state of rich musical traditional and even some places have been named after ragas. जो राग होते हैं ना संगीत के, उसके बेस पे नाम भी रखे गए हैं। देखिए कौन कौन से। हाँ, फॉर एग्जाम्पल चरखी दादरी नाम है, ये डिस्ट्रिक्ट है। हाँ, चरखी दादरी आई थिंक सबसे कम पॉपुलेशन है यहाँ पे, ठीक है। हाँ, लोएस्ट पॉपुलेशन, सबसे कम पॉपुलेशन यहीं पे है। हाँ, टोडी, टोडी करके जगह है यहाँ पे, गांव है। हाँ, असावेरी, जैसरी, आ, माला कोशना, हिंडोला और भैरवी, ये सब राग है, ठीक है, घराने के राग है ये, और ये सब के नाम की विलेज आपके यहाँ पे है। Mainly two main forms of music exist here, classical folk music and desi folk music. ज़्यादा जो है यहाँ पे देसी फोक म्यूजिक होता है। हाँ, right. They take the form, हाँ नया डिस्ट्रिक्ट भी है ये। They take the form of a verse and pangs of parting of lovers, valour and bravery. अलग अलग तरह के संगीत गाते हैं ये। आ, हाँ, राइट, अलग अलग तरह से पंक्तियाँ गाते हैं। हाँ, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है आपके फरीदाबाद, फरीदाबाद में, ठीक है। हाँ, अब देखो हरियाणा जी के आ गई है मुझे। ब्रेवरी के गाने गाते हैं, हार्वेस्ट के गाने गाते हैं, और यहाँ तक कि जो खुशी के गाने झूमते हैं ये। The folk music of Haryana has been spread by the Bhats, Sangis and Jogis. इनको जो स्प्रेड किया है, इनको फैलाया है, इन लोगों ने फैलाया है। नेक्स्ट पे चलते हैं। Musical accompanies not important at all, exam के लिए बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, याद करना चाहिए लेकिन हमको पता होना चाहिए। Many traditional instruments like sarangi, harmonium, हाँ, चिमटा, धड़, ढोलक, मंजीरा, मंजीरा इसको कहते हैं, करतल, डमरू, दूगी, दफ, बांसुरी, बीन, घुंघरू, धाक, घड़ा, थाली and shankh are used to make music here. इन अलग अलग तरीके से होता है। आगे बढ़ते हैं।
फूड, खाने की बात आ गई है और लंच का समय भी हो रहा है, और खाने की बात क्यों आई है, अभी तो क्लास बड़ी बाकी है। There is saying famous in Haryana. हाँ, आ, देशन में देश हरियाणा, जित दूध दही का खाना। ठीक है, देशन में देश हरियाणा, जित दूध दही का खाना, क्या बात है। Among places is Haryana where the staple food is milk and yogurt, यानी कि दही और दूध के तो दीवाने होते हैं ये, बिल्कुल। The home made butter is popularly known as Nooni और टिंडी इन द स्टेट. बहुत ही शानदार रहता है ये, और हरियाणा के दूध दही खा के कितने हट्टे कट्टे रहते हैं आप सब जानते ही हैं। बाजरा की खिचड़ी बनाते हैं ये, बहुत ही फेमस होती है यहाँ पे। हाँ, जैसे बाजरे की रोटी होती है वैसे ही। हाँ राइट। जित मतलब जहाँ, जित का मतलब होता है जहाँ पे लोग आ, ये खाते हैं दही और दूध। Which is prepared with millet porridge and eaten with कड़ी और घी। घी और कड़ी, और ये लोग घी नहीं डालते, बहुत सारा वो क्या कहते हैं उसको, हाँ वाइट मक्खन डाल, वेरी गुड, बिल्कुल सही कह रहा हूँ, बिल्कुल सही कह रहे हो, घी से ज़्यादा ये मक्खन डालते हैं और तैरता है मक्खन, ठीक है। हाँ, द डेजर्ट्स कंटेन गाजर का हलवा, kheer, rabri made from wheat flour and butter milk. Daily छाछ तो चाहिए ही। हाँ, अभी मुर्रा भैंस आ रही है, ऑन द वे है। हाँ, अगले ही स्लाइड के अंदर अभी मुर्रा भैंस आएगी, राइट। फिर है यहाँ पे एग्रीकल्चर। देखिए हरियाणा के अंदर 70% पॉपुलेशन, कितनी, 70% पॉपुलेशन जो है एग्रीकल्चर करती है। हाँ ठीक है। Wheat and rice are the major crops, ठीक है, वीट और राइस सबसे ज़्यादा मेजर क्रॉप्स है। एक्चुअली राइस कम है, वीट ज़्यादा है। हरियाणा इज सेल्फ सफिशिएंट. एकमात्र हरियाणा एक ऐसी जगह है, हाँ, जो आ, क्या कहते हैं, जिसे कहीं भी दूर से बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, खुद ही अपना खाना बनाते हैं, ठीक है, जैसे दूसरे स्टेट से जहाँ पे बाहर से मंगाना पड़ता है। Unable to find PDF, please help. Telegram पे जाइए, surya sir underscore english पे जाइए, ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप में आ जाऊंगा, उसके अंदर सारी पीडीएफ अवेलेबल है। कोई भी दिक्कत होती है टेलीग्राम पे मुझे मैसेज कर दीजिए, मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। हाँ, and the second largest contributor to India's grain production, जो पूल होता है ग्रेन्स का, सबसे ज़्यादा सेकेंड लार्जेस्ट जो है यही है। Haryana contributed significantly to the green revolution in India. Green revolution, हाँ, राइट, करनाल के अंदर सबसे ज्यादा राइस की फसल होती है, बिल्कुल सही है मोहम्मद आकिल, वेरी गुड। आप जो बोलते हो वो बिल्कुल परफेक्ट बोलते हो, very good, I like it. Made the country self sufficient in food production. Self sufficient का मतलब होता है कि आपको किसी दूसरे स्टेट से खरीदने की या लाने की जरूरत नहीं है, आपके यहीं पे उगता है, आपके यहीं पे खाते हैं। मिल्क प्रोडक्शन भी बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। हाँ, समझ लीजिए ये जो 70% लोग हैं हरियाणा के अंदर, हर एक के घर में गाय है। इससे ज़्यादा आप क्या बोलूँ मैं, बात ही खत्म हो गई। The state has also significantly contributed to the field of agriculture education. Agriculture की एजुकेशन के लिए सबसे बड़ा, ठीक है, यहाँ पे खुला है, जिसका नाम है चौधरी चरण सिंह, एशिया का सबसे बड़ा है ना, चौधरी चरण सिंह हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी कहाँ है? हिसार के अंदर। ये क्वेश्चन आ गया। Which has already made a significant contribution in ushering green revolution. Green revolution में अच्छा खासा काम इन्होंने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डेयरी फार्मिंग की बात करें तो देखो, हाँ, डेयरी ही डेयरी है। Dairy farming is also an essential part of the rural economy. Haryana has a livestock population of 98.97 lakh, है ना। अब ये पहले का है, ठीक है, जब सेंसस हुआ था, बट अब नहीं, अब तो क्या हो गया, चेंज हो गया है, ठीक है। हाँ, milk and milk products form an essential part of the local diet. समझ लीजिए इसका डबल हो गया होगा अब तक तो, ठीक है, बट अपन को ऑथेंटिसिटी नहीं है ना, जब तक डेटा नहीं आएगा तब तक ऑथेंटिक नहीं मानेंगे। 2011 का ही फॉलो करना पड़ेगा। Haryana with 660 gram of availability of milk per capita per day. हर एक पर्सन को एवरेज 660 ग्राम तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। हाँ, और इंडिया का एवरेज 232 से, अब आप खुद सोच लो यहाँ पे कि हरियाणा वाले कितना दूध दही खाते हैं, है ना, मोर देन 400। हाँ, एक एवरेज पर्सन की बात करें तो, ठीक है। तो मिल्क सोसाइटी शानदार है, मतलब ऑसम है, राइट। यहाँ पे हरियाणा के अंदर चीज़ें भी सस्ती है, सस्ती मीन्स पेट्रोल भी सस्ता है, और हरियाणा गवर्नमेंट भी बहुत सपोर्ट करती है, अच्छी बात है ये, और फास्टेस्ट ग्रोइंग भी है। हाँ, डेयरी फार्मिंग के साथ साथ the national dairy research institute कहाँ पे है? करनाल के अंदर। And the central institute for research on buffaloes कहाँ पे है? हिसार में, ठीक है। हाँ, और नए नए ब्रीड्स बनाते हैं ये कैटल के, और सबसे बड़ी जो फेमस जो यहाँ पे है वो है Murrah breed of water buffalo. Murrah breed को क्या बुलाते हैं? ब्लैक गोल्ड बुलाया जाता है। Murrah breed of water buffalo from Haryana is world famous for its milk production and termed as black gold. इनके ब्लैक गोल्ड भी बुलाया जाता है, ठीक है। दूध तो सफ़ेद ही देती है, बट मुर्रा ब्रीड एकदम काली सी और एकदम एकदम शानदार रहती है। आगे बढ़ते हैं, और इसकी रेटें बहुत लाखों में हैं मुर्रा ब्रीड की। हाँ, अगर आपके यहाँ पेट्रोल 98 है तो ये बहुत सस्ता है, हमारे यहाँ पे 118 है राजस्थान में, ठीक है, सोच लो अब आप यहाँ पे। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। टूरिज्म की बात करें तो एग्जाम पर्पस के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है टूरिज्म। हाँ, क्वेश्चन आने की संभावना तो नहीं है यहाँ से। हाँ, हरियाणा है setup a number of tourist complexes, motels. Motels का मतलब एक तरह से होटल ही होता है। हाँ, बाहर की साइड में सो जाते हैं वहाँ पे। Camping sites to promote tourism, right. हाँ, Haryana has one of the most successful tourist. जी 108 नहीं है, 118 है हमारे यहाँ पे जी, ठीक है, अलग अलग रेटें होती है। हाँ वही तो मतलब ये समझ लीजिए कि आप हरियाणा के कंपैरिजन में राजस्थान में बहुत ज़्यादा है जी पेट्रोल। हाँ, 108 वो नॉर्मल वाला होने की संभावना है जी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। हाँ, the tourist complexes are named after birds found in Haryana. Some of these places have dormitories, all of them have restaurants. Hotel Rajhans है, हाँ, दिल्ली आगरा हाईवे है, करना कर्ण लेक है, Skylark, Parakeet and Kingfisher Ambala are on Delhi Chandigarh, not at all important, ये काम का नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। रिसर्च इंस्टीट्यूट्स की बात करें तो ये जरूरी है, इसमें से हम्म, ये तीन जरूरी है, ठीक है। Central Institute of Research on Buffaloes Hisar में है। National Dairy Research Institute Karnal में है। ये तो इंडिया gk का भी क्वेश्चन है, haryana GK के साथ साथ इंडिया gk का भी क्वेश्चन है। नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर कहाँ पे है? गुड़गांव के अंदर। ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। हरियाणा के कुछ फैक्ट्स हैं। आर्कियो, हाँ अब देखो इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, हाँ ये सारे जरूरी है, ठीक है। हाँ आइए, आर्कियोलॉजिकल म्यूजियम कहाँ पे है? झज्जर, झज्जर के अंदर। नबचोर जो कि इवनिंग न्यूज़पेपर है, published from Hisar, not important. हाँ, Kingdom of Dreams Gurgaon, sector 27, good. Postal service in Ambala जो है लॉर्ड कैनिंग ने लॉन्च की थी 1860 में, सबसे पहली बार, वो भी कहाँ पे हुई थी? अंबाला, ठीक है। आपको भी कुछ चीज़ें याद हो ना आज की क्लास में, आज की क्लास में तो मैं बहुत ही स्पेशल चीज़ लेके आया हूँ। उस स्पेशल चीज़ है आपके हरियाणा के सिटीज़ का निक नेम।
टोटल 26 निक नहीं 24 निक नेम्स लेके आया हूँ, ठीक है। बहुत ही मजा आने वाला है आज की क्लास में। हाँ, और ये सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट भी होता है, राइट। आ, Mata Prakash Kaur welfare centre for person with speech and hearing impairment कहाँ है? करनाल के अंदर। Next question, Saint James church tower कहाँ है? करनाल। आ, निर्मल कुटिया जो है कहाँ पे है? करनाल में। गांधी मेमोरियल हॉल भी कहाँ है? करनाल। और यहाँ तक कि first one stop centre for distress women भी कहाँ है? करनाल। ये सारी चीजें यहाँ पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। First post office passport centre of Haryana भी करनाल में है। करनाल इतना फेमस है क्या आपके? हाँ। गूगल बॉय का नाम है कौटिल्य पंडित, ठीक है, हाँ इंपॉर्टेंट, कौटिल्य भी नाम है इसका। महर्षि वाल्मीकि संस्कृत यूनिवर्सिटी मुंदरी कैथल के अंदर है यहाँ पे। हाँ जी, धन का कटोरा इज इक्वल टू करनाल, बिल्कुल सही। पीर नावबहर जो है कहाँ पे है? गुला, कैथल के अंदर है ये भी। हाँ, भाई उदय सिंह जो कि कैथल का आखिरी एम्परर था, भाई उदय सिंह। आ, कोस मीनार्स जो है किसने बनाए थे? शेरशाह सूरी ने बनाए थे। हाँ, देवी टेम्पल ऑफ पानीपत मराठास ने बनाया था, देवी टेम्पल ऑफ पानीपत। हाँ, आ, वो अर्जुन कपूर वाली मूवी में दिखाया गया है इसके। गांधी म्यूजियम कहाँ पे है? Palwal. Next question, tomb of Roshan Chirag Palwal के अंदर है। शहीद मीनार कहाँ है? हातिन। हाँ, ओद ट्राइब होडाल की है। हाँ, सुनील लंबा जो है ये अमरपुर विलेज के है पलवल के अंदर। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट और आ, जो सबसे क्या कहते हैं इंटरेस्टिंग क्लास की चीज है, हाँ वो ये है। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले scientific city of Haryana, scientific city of Haryana किसे कहा जाता है? अंबाला को। क्या किसे कहा जाता है? अंबाला को। आ, सेंट, आ, साइबर सिटी ऑफ हरियाणा गुड़गांव, सबको पता है ये। हाँ, मेडी सिटी भी गुड़गांव है। Paper city of Haryana Yamunanagar, ठीक है, यमुना नगर को हम पेपर सिटी ऑफ हरियाणा कहा जाता है। शुगर सिटी ऑफ हरियाणा पलवल और रोहतक दोनों है फेमस। सिटी ऑफ रिलीजन्स की बात करें तो सीधा सीधा ही हो गया यहाँ पे। हाँ, कुरुक्षेत्र, इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं, और कितना हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस है ये आपको नहीं सभी को पता है।
हाँ, मिल्क सिटी की बात करें, हाँ, DLF is heart of Gurgaon. हाँ राइट, अभी सब आएगा, एक एक चीज आएगा, चिंता ना करो। मिल्क सिटी जो है वो कौन सी है? जिंद मानी जाती है मिल्क सिटी। हाँ, milk city of Haryana. Cotton city of Haryana Palwal को बोली जाती है। हाँ, वीवर्स सिटी पानीपत, एग्जाम का क्वेश्चन है आपके जी। सिटी ऑफ मार्टियर्स झज्जर, शहीदों की सिटी, शहीदों की नगरी झज्जर को कहा जाता है। Steel city of Haryana Hisar. Brass city of Haryana Rewari. Next, industrial city of Haryana Faridabad, important. Karna city of Haryana Karnal, उसी के नाम पे है। हाँ, सिटी ऑफ सेंट्स सिरसा, वैसे सिरसा में मुस्लिम पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा है। फॉरेस्ट सिटी ऑफ हरियाणा सिरसा, और लार्जेस्ट सिटी भी है ये, लार्जेस्ट सिटी बाय एरिया, ठीक है। हाँ, काशी ऑफ हरियाणा भिवानी है, काशी ऑफ हरियाणा। और छोटी काशी ऑफ हरियाणा कौन सी है? कैथल, ठीक है। ब्रास वो होता है ना, तांबा, तांबा ही वो ब्रास आ, होता है, राइट। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्ण सिटी मतलब करनाल, जहां पे कर्ण रहते थे। हाँ राइट। कैपिटल सिटी जो है यहाँ पे कैथल। हाँ, आ, बीरबल सिटी जो है वो नरनौल है, इंपॉर्टेंट है। आ, मेवत को मिनी पाकिस्तान कहा जाता है। हाँ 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 हाँ, महाभारत वाला कर्ण, बिल्कुल। हाँ, pink city of Haryana Fatehabad है। The golden city of Mahabharat period क्या है? सोनीपत। हार्ट ऑफ हरियाणा कहाँ पे है? जींद, हार्ट ऑफ हरियाणा, हाँ राइट। और city rice bowl of Haryana जो माना जाता है वो है करनाल माना जाता है, ठीक है। हाँ, आगे बढ़ते हैं, एमसीक्यू। चलिए मैं पानी पीता हूं जब तक आप सबसे पहला एमसीक्यू करिए। Who is known as the last ruler of northern India? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बताना है इसका आंसर आपको। हाँ फटाफट से। हम्म, धर्म नगरी कुरुक्षेत्र, बिल्कुल सही। हाँ, पेरिस ऑफ हरियाणा किसे कहते हैं फटाफट से बताइएगा मुझे। और सूरजकुंड फेयर कहाँ पे होता है? वो होता है फरीदाबाद के अंदर। Who is known as the last Hindu ruler? Last Hindu ruler की बात करें हरियाणा के तो उनका नाम क्या है? नॉर्दर्न इंडिया के, तो वो हर्षवर्धन है। हाँ, पेरिस ऑफ हरियाणा जिंद को कहा जाता है, वेरी गुड।
ओ माय गॉड, अरे ऐसे अलग-अलग सिटी के नाम होते हैं, हाँ ठीक है, ऐसा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Kalpana Chawla belongs to which district of Haryana? तो कल्पना चावला की अगर हम बात करते हैं तो वो करनाल की थी, इंपॉर्टेंट। हाँ, वो कल्पना चावला वही है जिसके डेथ का अभी तक प्रमाण नहीं है, कैसे हुआ क्या हुआ, right. Next question, Arvind Kejriwal, हाँ, जो कि चीफ मिनिस्टर ऑफ दिल्ली है, ये कहाँ पर हुए थे? इनका बॉन्ड यानी कि ये हरियाणा के ही हैं आपके अरविंद केजरीवाल, तभी तो इतनी हिम्मत है। हाँ, ये थे भिवानी डिस्ट्रिक्ट के, आंसर नंबर टी भिवानी। आप में से भी कोई होगा भिवानी डिस्ट्रिक्ट का, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Chaudhary Bansi Lal is best known as, ठीक है, हाँ, तो एक तो आयरन मैन ऑफ इंडिया तो कौन है? सरदार वल्लभ भाई पटेल। सेम इसी तरह से चौधरी बंसीलाल जो है आयरन मैन ऑफ हरियाणा माने जाते हैं। हाँ बिल्कुल, करनाल में इसी वजह से कल्पना चावला यूनिवर्सिटी है, इसी रीजन से है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ, आयरन मैन ऑफ हरियाणा किसे कहा जाता है? चौधरी बंसीलाल को। Next question, Santosh Yadav, the first and youngest women in the world to climb Mount Everest belongs to which district of Haryana? तो ये जो संतोष यादव है, हाँ, ये रेवाड़ी से है। Option number A Rewari. Rewari is very famous, right. Next question पे चलते हैं। Who built Anangtal Sarovar? ठीक है, तोमर राजा थे, तोमर डायनेस्टी के, हाँ, किंग थे। हाँ देखो, अनंगतल, अनंगपाल, हाँ ठीक है, तो यहां से इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। हाँ, अनंगपाल सेकंड जो कि तोमर डायनेस्टी के थे, उन्होंने अनंगतल सरोवर किया था। ये आ, इंडिया gk का भी क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Hiuen Tsang travelled to India during the reign of, हाँ ठीक है, हाँ ह्यून सेंग जो है, देखो H for Hiuen Tsang, H for Harshavardhan, simple as that, ठीक है। एच फॉर ह्यून सेंग है और एच फॉर क्या हो जाएंगे? हर्षवर्धन हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा परफेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
Who is known as the architect of modern Haryana? ठीक है, हु वाज द हाँ आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न हरियाणा, किस तरह से उन्होंने किया मॉडर्न हरियाणा को? हाँ राइट, तोमर डायनेस्टी मैं क्यों पढ़ाऊंगा आपको जी, मैंने नहीं पढ़ाया। राइट, जब यूपी का पढ़ा रहा था तब जरूर पढ़ाया था मैंने। हाँ, इसका आंसर है आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न हरियाणा की अगर हम बात करें तो इसका आंसर है Chaudhary Bansilal, option number B Chaudhary Bansilal. Next question पे करें अगर, हाँ आगे बढ़ते हैं। The first women politician of Haryana who served as the governor of a state is, ठीक है, ऐसी कौन सी वुमेन पॉलिटिशियन ऑफ हरियाणा थी जो सबसे पहली गवर्नर बनी स्टेट की? तो वो वही है, हाँ, Chandravati, option number B Chandravati is the right answer. हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Who among the following was conferred the title sir by British government? देखिए सर का टाइटल तो बहुत लोगों को दिया था, ठीक है, बहुत ही सारे लोगों को दिया था। हाँ, आप ये शन्नो देवी, अच्छा इसका आंसर तो हाँ हाँ सॉरी, ये मेरी मिस्टेक हो गई यहाँ पे। हाँ, ये तो कोई दूसरी है, ये चंद्रावती तो I think, अरे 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 हाँ, चंद्रावती तो गवर्नर वो बनी थी, क्या कहते हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर बनी थी, ठीक है। हाँ, Shanno Devi was first governor. Wait a second, Shanno Devi तो स्पीकर थी ना। हम्म, शन्नो देवी तो स्पीकर थी पहली। नो, इसका आंसर चंद्रावती ही है, ठीक है। हाँ, आप लोगों का गलत है ये, ओके। हम्म, इसका answer option number C, option number B Chandravati ही है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आ, सर की बात करें अगर हम तो ये चौधरी चाजू राम जो है ये है, ठीक है। हाँ, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जिन्हें टाइटल दिया था सर का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The first battle of Tarain, ठीक है, हाँ, फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन जो है आ, वो 1191 एडी में आए थे, हुआ था। आ, पृथ्वीराज चौहान वर्सेस मोहम्मद गौरी। हाँ, पृथ्वीराज चौहान से एक छोटी सी भूल हो गई कि मोहम्मद गौरी को मारा नहीं, अगर ये मार देते तो दिल्ली सल्तनत ही नहीं आती।
एक छोटी सी भूल हो गई थी, इस वजह से सारा मामला गड़बड़ हो गया। 119 में फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन हुआ था, पृथ्वीराज चौहान विजयी हुआ। फिर 1192 के अंदर सेकंड बैटल ऑफ तराइन हुआ, जो कि मोहम्मद गौरी जीत गया और फिर उसको पृथ्वीराज चौहान को उसको मार दिया, राइट। और उसके बाद से दिल्ली सल्तनत की स्थापना हो गई। Which district of Haryana is the most populous district of state? हाँ, सबसे ज़्यादा जो है पॉपुलस स्टेट कौन सी मानी जाती है बताना है, राइट। फरीदाबाद, हिसार, गुरुग्राम या फिर पंचकुला। तो फरीदाबाद एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट है, हाँ, जिसके सबसे ज़्यादा मोस्ट पॉपुलस डिस्ट्रिक्ट माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The state sport of Haryana is, ये भी कोई क्वेश्चन है, हाँ फटाफट करते हैं, wrestling. Next question, who was the first women speaker of Haryana legislative assembly? हाँ, यहाँ पे क्वेश्चन आया है, ठीक है, लेजिस्लेटिव असेंबली की जो पहली स्पीकर थी महिला, हाँ, इसका आंसर क्या है? Shanno Devi, option number A, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। First Indian women to win a medal in Paralympic Games is, पहली महिला जो पैरालंपिक गेम्स के अंदर फर्स्ट मेडल लेके आई, उनका नाम था Deepa Malik, option number C Deepa Malik. बात यहाँ पे किसकी हो रही है? पैरालंपिक की हो रही है, ठीक है, पैरा जो होती है ना, हाँ। Next question, who is the first Paramvir Chakra awardee of Haryana? एकमात्र I think first Paramvir Chakra जो है, हाँ, किसे मिला था बताना है। मेजर होशियार सिंह, रूपचंद, सूबेदार शिवोचंद राम या फिर हविलदार लिखम चंद। तो इसका आंसर जो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए है, मेजर होशियार सिंह, इन्हें ही मिला था परमवीर चक्र। अब अगर परमवीर चक्र की बात आ रही है, हाँ राइट, इसका अभी मैं आपको बताऊंगा किस तरह से सीरीज चलती है इसकी। सबसे ऊपर परमवीर चक्र आता है, हाँ। Which district of Haryana is known as power house of boxing? Power house of boxing जो है किस डिस्ट्रिक्ट को बुलाया जाता है? बहुत ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है ये। सोनीपत, रोहतक, सिरसा या भिवानी, कौन सा इसका आंसर है बताना है। बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा सा। तो पावर हाउस ऑफ बॉक्सिंग जो है वो भिवानी को कहा जाता है। Option number D Bhiwani is the right answer. Next question पे चलते हैं।
What is the sequence of gallantry awards given by government of India? ठीक है, हाँ, गैलेंट्री अवार्ड की अगर हम बात करें, बहादुरी की, तो सबसे पहले नंबर पे आता है परमवीर चक्र, परमवीर चक्र, उसके बाद आता है महावीर चक्र और उसके बाद आता है वीर चक्र। ठीक है, हाँ, तो कहाँ पे है देख सकते हैं आप यहाँ पे परमवीर, वीर चक्र तो ऐसे नहीं हो सकता, महावीर चक्र भी नहीं हो सकता। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी। हाँ, इस तरह का यहाँ पे सीरीज रहता है, सबसे पहले परमवीर, देन महावीर और देन वीर, तीन तरह के गैलेंट्री अवार्ड मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The headquarters of Haryana Punjabi Sahitya Akademi is located in. Interesting question, very interesting question. हाँ, आ, हरियाणा पंजाबी साहित्य अकेडमी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? अंबाला, चंडीगढ़, पंचकुला या फिर यमुनानगर। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, फटाफट से इसका आंसर देना है। हाँ, बिल्कुल सही, Panchkula is the right answer, बिल्कुल सही है option number C, Panchkula. Next question, in which of the following languages you can not find much Haryanvi literature? इनमें से किस लैंग्वेज uh, के अंदर आपको हरियाणवी लिटरेचर नहीं मिलेगी? ठीक है, देखिए हरियाणवी तो हिंदी से आई है, तो ये तो आंसर नहीं है। ठीक है, ब्रज भाषा हिंदी का ही रूप है, तो ये तो नहीं है। ठीक है, उर्दू भाषा भी हिंदी से मिलती जुलती है, बट जो पाली लैंग्वेज है ये बिल्कुल अलग हो गई। जी हाँ हाँ, अरे अपना मन करता है उर्दू लगाने का। हाँ, हम तो टोटली उर्दू बोलते हैं। ठीक है, हाँ, हमने खाना खा लिया, खाना क्या होता है? भोजन होता है इंग्लिश वर्ड, हिंदी वर्ड तो। ठीक है, तो हम सब क्या है कि गलत ही बोलते हैं, चिंता ना करिए जी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। हाँ, हम टोटल उर्दू बोलते हैं, ये ध्यान रखिएगा। खाना, पानी, खाना मीन्स भोजन होता है हिंदी में, पानी का मतलब जल होता है। अब अगर मैं आपको बोलूं कि आप जल पी लीजिए, तो एक बार आप मुझे अजीब सी नज़रों से देखोगे, हैं हाँ पानी पी होता है, राइट राइट। आगे बढ़ते हैं। अब अगर मैं बोलूं कि देखिए कमरे के भीतर चलिए, हाँ, तो दस लोग बैठे हुए देखेंगे मुझे एकदम से, ये कौन है, हाँ भीतर, राइट। तो ये अजीब भाषा है, ये हिंदी है ये, लेकिन हम अंदर बोलते हैं अपन, हाँ अपन भी अलग लोग हैं जी। पाली वो लैंग्वेज है जो आ, गौतम बुद्ध बोलते थे, ठीक है, हाँ, और प्राकृत वो भाषा है जो जैन जैनिज्म वाले बोलते थे।
Who wrote Surya Shatakam? ठीक है, सूर्य शतकम की अगर हम बात करते हैं तो वो आ, मयूर भट्ट ने लिखी थी। ठीक है, हाँ, कवि Mayur Bhatt, option number A. Next question, who wrote Kabir Charitram? ये माधवाचार्य ने लिखी थी कबीर चरित्रम, आ, कबीर जी ने नहीं लिखी थी। ठीक है, बहुत सारी किताबें कबीर ने लिखी है, बट कबीर चरित्रम के बारे में माधवाचार्य ने लिखा था, हरियाणा के ही थे। Next question, Bureau of National Animal Genetic Resource is located in, अभी पढ़ाया था, करनाल में, option number C Karnal. Next question, Chaudhary Charan Singh agriculture university, मैं तो भूल गया, आपको बताना है क्योंकि ये वाला क्वेश्चन एग्जाम का बन सकता है, करंट अफेयर्स में रहा है ये क्वेश्चन, फटाफट बताएं इसका आंसर जल्दी से, फटाफट। चौधरी चरण सिंह एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी कहां पर है? Ambala, Karnal, Rohtak, Hisar. Very good, Hisar में है। ठीक है, option number D Hisar. Next question, on which day yoga day is celebrated in Haryana? देखिए हरियाणा में नहीं, हाँ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर पूरे में ही इक्कीस जून को ही मनाया जाता है, लॉन्गेस्ट डे माना जाता है ना, इसीलिए option number C longest day Haryana yoga day, और ये इंटरनेशनल योगा डे है। विद इन, हाँ ये इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन लगा मुझे तो मैं लेके आ गया आपके लिए। Within how many days birth and death registration is mandatory in Haryana? Haryana के अंदर मैंडेटरी है ये, इतने दिन के अंदर आपको रिपोर्ट करना है कि किसी की डेथ हुई है या किसी का बर्थ हुआ है। हाँ, एक जीजेयू यूनिवर्सिटी भी बताई थी आपने, जीजेयू यूनिवर्सिटी, हाँ फुल फॉर्म पता पड़े तो बताऊं। हाँ, इसका आंसर है ट्वेंटी वन डेज, इक्कीस दिन के अंदर अंदर आपको बताना पड़ेगा। ना ना तीस दिन नहीं है, ट्वेंटी वन डेज में आपको बताना पड़ेगा इसकी डेथ हुई है और इसका मतलब जो भी आपका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। गुरु जम्बेश्वर यूनिवर्सिटी कहां पर है ये? हिसार में है ना। हाँ right, very good Jyoti, very good, thank you. At which of the following place was the famous battle of Panipat fought? देखिए मैं ये क्वेश्चन जान पूछ के लाया हूं, इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आएगा, ठीक है। हाँ, इतना टफ क्वेश्चन एग्जाम वाले पूछते भी नहीं हैं, ठीक है। हाँ, क्योंकि बहुत भारी क्वेश्चन है ये, बहुत कम लोग कर सकते हैं, बहुत टैलेंटेड लोग कर सकते हैं। हाँ, बताएं इसका आंसर कि पानीपत का युद्ध कहाँ हुआ था? जी वेरी गुड, हाँ आप लोग इसका आंसर भी दे रहे हैं, गुड। ये पानीपत में हुआ था। क्या हुआ था? पानीपत में। परफेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसी बात पे आपको इसमें बोलना चाहिए था कि सर हमको नहीं पता। हाँ आगे, in 1526 the famous battle of Panipat, यही क्वेश्चन पूछा था जी, यही है इसका आंसर। अब इतनी बार हो गया है कि अब तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। पानीपत का जो हाँ युद्ध हुआ था इब्राहिम और बाबर आ, के बीच में, हाँ टफ तो है, गैस लगाना थोड़ा मुश्किल था, राइट, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। हाँ, the third battle of Panipat was fought between, तीसरा बैटल जो हुआ था 1761 के अंदर। हाँ जी, मैं आपको बता रहा हूँ, फर्स्ट और सेकंड ईयर तक तो मुझे यही पता था दो ही बैटल होते हैं, ठीक है। हाँ, गवर्नमेंट जॉब की तैयारी स्टार्ट करी, अरे ये तीसरा बैटल कैसे आ गया? हाँ सीरियसली बता रहा हूँ मैं, दो ही बैटल का पढ़ा था मैंने तो तीसरा बैटल भी आ गया। हाँ तो ये हुआ था, आ, कहाँ गया भाई ये अपना नाम, हाँ अहमद शाह अब्दाली एंड मराठा रूलर्स के बीच में हुआ था तीसरा पानीपत का युद्ध। Next question, at which place of Haryana did Lord Krishna preach the message of Gita? Gita का जो मैसेज है अर्जुन को कहाँ दिया था? तो वो कुरुक्षेत्र पे दिया था, ठीक है, Kurukshetra. Next question, when was the state of Haryana formed? मैंने आपको क्लास की स्टार्टिंग में बताया था, देखो ये डेट याद कर लो, आगे पूछूँगा, वही है ये 1 नवंबर 1966। Next question, with how many states does the boundary of Haryana touch? तो 5, ठीक है, हाँ 5 डिस्ट्रिक्ट से करती है। Next question, what is the total area of Haryana? इसका आंसर तो मैं नहीं दूँगा, इसका आंसर तो आप ही को देना है। ये चारों ऑप्शन है, खतरनाक क्वेश्चन है, आपके I think exam में आ रखा है ये क्वेश्चन, ठीक है, टोटल एरिया का। और एक और बता देता हूं मैं आपको, ये जो मैं क्वेश्चंस लेके आता हूं ना, इसके अंदर हरियाणा पीसीएस के, हरियाणा लोकल एग्जाम्स के और आपके खुद के, है ना, सभी के इंक्लूडेड है इसमें, ठीक है। हाँ, what is the total area of Haryana? तो टोटल एरिया है 44212, option number A, kilometre square, square kilometre होता है वैसे।
कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ कुछ भी हो सकता है। हाँ, कुछ लोग तो कह रहे हैं कि नौ दस आ सकते हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि सर बारह आ जाएंगे, लेकिन उसकी कोई चिंता नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन की तो कोई टेंशन ही नहीं लेनी है। हाँ, अपनी क्लास से ही आएगा वो तो जी। हाँ, और मोस्ट प्रोबेबली current affairs का भी जी। अभी तो current affairs की एक बड़ी क्लास ली नहीं है मैंने अभी आप लोगों के लिए, बचा के रखी है, बचा के जी, लूंगा एक दिन। उसमें क्या है कि सिर्फ वही पढ़ के जाना है, आप लास्ट मोमेंट पे वही पढ़ के जाना है। वो current affairs फिक्स पिछले सात आठ दिन से लिख रहा हूं मैं, हाँ, उसको पहले टाइप कराऊंगा और फिर आपको दे दूंगा, ठीक है। हाँ, how many districts, अरे यार ये क्या क्वेश्चन है, बाईस डिस्ट्रिक्ट है हरियाणा के अंदर। Next question, which one of the following is situated in Gurgaon of Haryana? Haryana में तो सारे ही हैं, गुड़गांव में कौन से हैं जल्दी बताएं फटाफट से। हाँ, गुड़गांव के अंदर कौन से हैं? हाँ बिल्कुल, manufacturing of Maruti cars, option number B बिल्कुल परफेक्ट है। Next question, in which district of Haryana is Rajdoot motorcycle manufactured? Rajdoot motorcycle जो है वो फरीदाबाद के अंदर मैन्युफैक्चर्ड होता है। Yes yes yes, Haryana judiciary के अंदर क्वेश्चंस रिपीट होते हैं और आपको पता नहीं है, मैं आपके साथ साथ में पास्ट ईयर के क्वेश्चन भी ले आता हूं जी। वो जो पूरा कंबाइंड जो चीजें हैं ना तैयारी, हाँ वो सब इस कुरुक्षेत्र में हो रखी है, ठीक है। तो बिल्कुल भी चिंता नहीं करनी है आपको, बिल्कुल भी, ठीक है। मैं आपको बस यही कहता हूं, देखिए, हाँ ये आपका कोर्स है, ठीक है, या तो पूरा पढ़ लो, ठीक है, आप पूरा तो कोई इंसान पढ़ नहीं सकता, ये मैं करवाता हूं, ठीक है, या ये पढ़ लो, है ना, छटनी करके देता हूं, आ जाए तो बहुत बढ़िया, नहीं आए तो कोई बात नहीं, वो तो आप इसमें से भी अगर आप पढ़ते तो बात तो वही होती, तो मेरा गाइडेंस के अंदर पढ़ लो, है ना, और बाकी समय जो है किसको दे दो, law को दे दो। इसी को स्मार्ट स्टडी कहते हैं। हाँ, मैंने तो हमेशा से ही कहा है कि एक घंटा मुझे दे दो डेली का, that's it. आगे बढ़ते हैं। Where has the National Research Institute of Haryana? National Research Institute की बात करें तो वो कहाँ है? करनाल के अंदर है, option number C. Next question, हाँ, which one of the following folk dance belong to Haryana? तो देखिए भाई इसमें से, हाँ अभी अपन ने बात कही थी इस बारे में, हाँ हाँ law के भी रिपीट होते हैं जी, law के रिपीट होते हैं आपके हरियाणा के अंदर, राइट। हाँ, कम से कम सात आठ क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं।
हम्म, इसका आंसर है गीता। ठीक है, next question, which of the following Indian players belong to Haryana? इनमें से कौन सा जो है हरियाणा को बिलोंग करते हैं? तो सिंपल सा question, Kapil Dev, option number B, Kapil Dev is the right answer. Next question, the turban worn by males in Haryana is known as Khandwa. ठीक है, हाँ, प्रोनाउंसिएशन में गलत हो सकता है लेकिन आंसर ये सही है सबसे, option number D. Next question पे चलते हैं। हाँ, where is Chaudhary Charan Singh University located at Haryana? Chaudhary Charan Singh University जो है कहाँ पर लोकेटेड है बताना है। तो इसका आंसर है, अरे ये वापस क्यों आया है क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है इसीलिए वापस आ गया। हाँ, सिटी ऑफ वीवर्स किसे कहा जाता है? आ, पानीपत को। Next question, on which of the following kings was Thaneshwar city of Haryana the capital? इनमें से कौन सा राजा था जिसकी थानेश्वर कैपिटल थी? ये थानेश्वर कुरुक्षेत्र ही है, सेम नेम, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हर्षवर्धन। हाँ, हर्षवर्धन का कोर्ट पोएट का नाम बाणभट्ट, हर्षचरित्र उन्होंने ही लिखी थी। संभावना है भाई आने की। The glory and strength of which of the following cities of Haryana was discussed in the book written by Chinese traveller Hiuen Tsang? Hiuen Tsang जब आए थे तो उन्होंने बहुत ही शानदार लिखा था थानेश्वर के बारे में, ठीक है, थानेश्वर के बारे में बहुत सारा लिखा था, राइट। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। In which district of Haryana is the Badkhal lake situated? कल पढ़ाया था मैंने बदखल लेक के बारे में, कल मैंने आपको बहुत डिटेल में पढ़ाया था। हाँ, और वो फरीदाबाद के अंदर है, ठीक है। हाँ, option number D Faridabad. Next question, where is the biggest animal? यही वो क्वेश्चन है, यही वो क्वेश्चन है, हाँ, जो मुझे कराना है आपको, राइट। बिगेस्ट एनिमल हस्बेंड्री, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है, ये अच्छे लेवल का, कहां पर है? Biggest animal husbandry farm of Asia कहां पर है? तो वो है हिसार में। ये वो क्वेश्चन था जिसका मैं आपको स्टार्टिंग में बताया था, बहुत बड़ा है ये Hisar. Next question, at which of the pilgrimage centre was the message of Gita preached? Kurukshetra में हुआ था, कुरुक्षेत्र के ज्योतिसर सरोवर, ठीक है, सरोवर का मतलब होता पॉन्ड, कुंड। ज्योतिवर सरोवर के अंदर कृष्ण ने अर्जुन को ये ज्ञान दिया था, हाँ, जिसे हम अब भगवत गीता कहते हैं। Next question, In which city of Haryana was the great epic Mahabharat written by Ved Vyas? तो वेद व्यास जी के द्वारा जो ग्रेट एपिक था महाभारत का, हाँ, वो आ, क्या कहते हैं, कुरुक्षेत्र में लिखा गया था। सिंपल सा question. Next question, where is the Motilal Nehru sports school situated at Haryana? जो मोतीलाल नेहरू है ये जवाहरलाल नेहरू के पिताजी थे, ठीक है। ब्रह्म सरोवर भी कुरुक्षेत्र में है, वेरी गुड, बिल्कुल सही। जो मोतीलाल नेहरू स्पोर्ट्स स्कूल है ये आ, राय जो कि सोनीपत के अंदर है, यहां पर है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। In how many divisions has Haryana been divided? तो सिक्स डिविजन्स के अंदर हरियाणा डिवाइड होता है, six divisions. Next question, being famous in the production of basmati rice, which district of Haryana is known as धन का कटोरा? ठीक है, बहुत बड़ा क्वेश्चन है ये आपके आ, हरियाणा का, ठीक है। तो धन का कटोरा किसे कहते हैं? करनाल, करनाल को कहते हैं। इसमें धन धन नहीं है, इसमें एग्रीकल्चर धन है। हमारे इंडिया को भी सोने की चिड़िया जो बुलाते हैं ना, तो सोना नहीं उगता है। हाँ, मेरे देश की धरती सोना उगले, उगले हीरे मोती, तो ये सब असली में सोने मोती नहीं है, ये एग्रीकल्चर है। Next, who called the region of Haryana as Hariyala? तो ये कहने वाले का नाम था डॉक्टर बुद्ध प्रकाश, ठीक है, इन्होंने ही कहा था। हाँ, अच्छा, धान का कटोरा है क्या? हाँ ठीक है, धान का कटोरा, हाँ okay, my mistake. Next question पे चलते हैं। In which epic Haryana is known as Bahudhanyak? ठीक है, हाँ, तो ये एक्चुअली महाभारत में लिखेंगे ना ऑब्वियसली। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ, during the times of Mahabharat Haryana was referred with which of the following names? ठीक है, ऑप्शन नंबर डी अभी पढ़ाया था वही है, ये सेम है, क्वेश्चन का लेवल इधर उधर हो सकता है बस। Which one of the following is the correct meaning of Haryana? Haryana का जो करेक्ट मीनिंग है वो है, हाँ, एडोब ऑफ गॉड, ठीक है, भगवान का घर। The old name of Kurukshetra was Thanesar. Thanesar ही कुरुक्षेत्र का पुराना नाम है, ठीक है। Next question, who establish Topra inscriptions? देखिए टोपरा इंस्क्रिप्शंस की अगर हम बात करें तो ये फिरोज शाह तुगलक ने बनाया था। थोड़ा फास्ट चल रहा हूं, एक घंटे का मतलब एक घंटा, फटाफट फिनिश करेंगे। हाँ, the famous traveller Hiuen Tsang कहाँ से आया था? ऑब्वियसली चाइना से आया था। सिंपल सा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ, राखी गढ़ी कहाँ पर है?
हाँ है ना, वो उल्टा लिख दिया नहीं, हाँ इसको, इसकी स्पेलिंग में गड़बड़ है, मुझे भी लगा ये, हाँ एबोर्ड है ये, एडोब नहीं है, एबोर्ड है। वेरी गुड कन्हैया। हाँ राखीगढ़ी जो है कहाँ है? हिसार के अंदर है, ऑप्शन नंबर ए हिसार, सबसे बड़ी इंडस वैली सिविलाइजेशन की साइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ एस साइलेंट है यहाँ पे, थानेश्वरा ही, थानेश्वर है, हाँ थानेश्वर है, और यही कुरुक्षेत्र है, ठीक है, सेम है। In the excavation of which of the following sites of Haryana the remains of five, four thousand five hundred years old civilization found? और कोई नहीं है, ये राखीगढ़ी ही है, ठीक है, राखीगढ़ी ही में, में ही मिला था। Next question, the historical site Mitathal is located in which district of Haryana? तो मिथाथल जो है कहां पर हुआ था? हाँ तो ये भिवानी डिस्ट्रिक्ट, मिथाथल भिवानी डिस्ट्रिक्ट के अंदर हुआ था। Next question, at first Siswal people, Siswal people जो है वो कहाँ पे रहते थे? तो ये रहते थे दृश्यवती रिवर वैली के किनारे। सबसे पहले ये सिरसा सिसवाल लोग वहां पे रहते थे। कौन सा इंस्क्रिप्शन जो है हमको पेवा के बारे में बताता है कि हॉर्स ट्रेडिंग के लिए फेमस था? तो ये और कोई नहीं, भोजदेवा इंस्क्रिप्शंस बताता है। भोजदेवा इंस्क्रिप्शंस, हर्षवर्धन के भी कुछ लिखा हुआ है इसके ऊपर, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस विलेज पंचायत ने एक रिजोल्यूशन पास किया था कि नो टॉयलेट नो ब्राइड, अगर आपके घर के अंदर टॉयलेट नहीं है तो आपको कोई भी ब्राइड नहीं देगा, दुल्हन नहीं देगा। तो ये एक बहुत ही इफेक्टिव था। और गोदीकन, इसके पीछे क्या है, लोगों ने, हाँ हाँ बहुत सारे लोगों ने क्या है कि टॉयलेट बनाना स्टार्ट कर दिया था। फिर सरकार ने भी बहुत सहायता करी थी, सब्सिडी दी थी, right. Who among the following was the founder of Haryanka dynasty? Haryanka dynasty के फाउंडर का नाम था बिंबिसारा, बिंबिसार, ठीक है, इंपॉर्टेंट, हरियंक डायनेस्टी है ना। Bindusara is different, Bimbisara is different. इसमें से कौन सा पेयर करेक्ट है बताना है। कान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में है, बिल्कुल है। सुल्तानपुर नेशनल पार्क तो आपके हरियाणा में ही है, बिल्कुल सही है। रणथंभौर नेशनल पार्क राजस्थान में है भाई, गुजरात में नहीं है। और बांदीपुर नेशनल पार्क कर्नाटक में है। तो वन टू एंड फोर सही है। वन टू एंड फोर कहाँ है? ऑप्शन नंबर सी में।
खत्म हुआ क्वेश्चन। ये हमारी क्लास का क्या हो गया, समापन, राइट। टेस्ट सीरीज है ये haryana judiciary की, आठ मॉक टेस्ट ऑल्टरनेट डेज पे। कोशिश तो ये भी हो सकती है कि दो दिन में भी आप आठ मॉक टेस्ट दे सकते हैं, क्योंकि ये तो आ, हमेशा के लिए रहेगा ना, मॉक टेस्ट तो हमेशा रहेंगे। तो जैसे पंद्रह तारीख से ये स्टार्ट हुआ था, पंद्रह फरवरी से, हाँ, लोगों को टेस्ट सीरीज़ तो देनी ही है, हाँ, तो आप क्या है कि टेस्ट आप दे दीजिए, इसका आठ टेस्टों का कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ का बहुत ही ध्यान रखना है और इस नंबर पे कांटेक्ट करके इसके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, हाँ राइट। और टेलीग्राम ग्रुप तो है ही मेरा, इस पे सारा का सारा पीडीएफ आपको मिल जाएगा। इसकी फाइल मैं कंबाइंड भेजूंगा, हाँ, दोनों की क्लास की, ओके, हाँ। और ये क्लास है वो देख लीजिएगा थोड़ा सा और, तो ये वाली क्लास आप देख लीजिए, मज़ा आ जाएगा आपको, राइट, ओके देन। तो मिलते हैं हम कल फिर से, कल तो और भी बड़ी क्लास है जी, स्पेशल क्लास है। मिलते हैं कल। Thank you, have a nice day and God bless you. Thank you.